बुलेटिन की शुरुआत करेंगे। सबसे पहले बात करेंगे लालू परिवार को लेकर। लालू परिवार और करीबियों की मुश्किलें लगातार बढ़ रही है। ईडी की रेड में लालू के रिश्तेदारों और उनके करीबियों से करोड़ों की संपत्ति मिलने का दावा किया गया। ईडी की रेड में एक करोड़ कैश, डेढ़ किलो सोने की ज्वेलरी जिसकी कीमत करीब डेढ़ करोड़ है और उन्नीस सौ अमेरिकी डॉलर के साथ पांच सौ चालीस ग्राम सोने के सिक्के बरामद करने का दावा किया गया है। जांच में ईडी ने करीब छह सौ करोड़ के प्रोसीड ऑफ क्राइम का पता लगाया और जिसमें तीन सौ पचास करोड़ की अंचल संपत्ति, दो सौ पचास करोड़ की बेनामी संपत्ति है जिसे कई बेनामीदारों के जरिए बनाया गया। जांच में पता चला है कि लालू प्रसाद यादव की bihar के patna और आसपास के इलाके में करीब दो सौ करोड़ की बेनामी संपत्ति है और इसके बेनामीदारों और फर्जी कंपनियों के जरिए खरीदने वालों की पहचान कर ली गई है। जांच के बाद यह भी दावा किया गया है कि दिल्ली के एन एफ सी डी एक शून्य आठ आठ का जो चार मंजिला बंगला है वो A B export private limited के नाम है, जिसका इस्तेमाल bihar के उप मुख्यमंत्री tejashwi yadav करते हैं। इस बंगले की कीमत करीब डेढ़ सौ करोड़ है, लेकिन इसे महज चार लाख रुपए में ले लिया गया था। यानी एजेंसी को शक है कि इसमें पी ओ सी का इस्तेमाल हुआ है और इस पूरे पैसे को मुंबई की ज्वेलरी रत्नों में काम करने वाले जौहरियों के जरिए पैसों को रूट किया गया। यानी कागजों में इस बंगले को M S A B export private limited और A K info systems private limited के नाम पर दिखाया गया, लेकिन इसका सिर्फ और सिर्फ tejashwi yadav इस्तेमाल करते हैं और जांच के दौरान भी तेजस्वी बंगले पर मौजूद थे। इसके अलावा जांच में यह भी पता चला है कि जमीन के चार टुकड़े जो rabri devi के नाम पर महज साढ़े सात लाख रुपए में लिए गए थे, उसे rjd के पूर्व विधायक सैयद अब्बू दोजाना को तीन दशमलव पांच करोड़ रुपए में दिए गए, जिसमें से रकम का बड़ा हिस्सा tejashwi yadav के खाते में गया। वहीं ईडी की रेड में